हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं मलेशिया टी ट्वेंटी सीरीज की जो अगला मैच खेला जाने वाला है NS vs SOH के बीच में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे, दोस्तों सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर अपने स्पेल के चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और किसे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें। और दोस्तों सबसे ज़रूरी है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन मिलेगा, अगर आपने यूट्यूब अपडेट कर लिया है तो फिर मोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर एक बार क्लिक कर दे दोस्तों। जैसे आप क्लिक करोगे ना आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम यहीं पर मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो। देखो अभी तो हम लोग टीम बनाएंगे ही, लेकिन हो सकता है कि एक दो प्लेयर आफ्टर टॉस चेंज होगा तो आपको फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगा। दोस्तों एक बार जरूर ज्वाइन कर लेना, बिल्कुल फ्री ग्रुप है और आपके हेल्प करने के लिए बनाया गया है। काफ़ी यूजर्स ने ज्वाइन कर लिया है दोस्तों। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं दोस्तों पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैच टाइमिंग की बात करते हैं तो ये सात बजे सुबह ये मैच आपको देखने को मिलेगा। बायमेस ओवल लाल लामपुर में ये मैच होने वाला है। और यहाँ का पिच रिपोर्ट की बात करेंगे ना दोस्तों, जिस प्रकार मैचेस अभी तक हुआ है इस ग्राउंड पे दोस्तों, यहाँ पे आपको मैं बता दूं जिस प्रकार मैचेस अभी तक इनके रिसेंट फॉर्मेट का जो यहाँ पे मैचेस हुआ है, मतलब रिसेंट सीरीज जो खेला गया है उसके अकॉर्डिंग बात करते हैं तो लगभग आपको बीस ओवर गेम में दोस्तों आपको डेढ़ सौ के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं एनएस के टीम ने दो मैचेस खेला है। पहला मुकाबला एसओएच के खिलाफ खेला था जो कि पच्चीस का टारगेट दिया था, एनएस की जो टीम है इस रन को चेस कर लिया था। सेकंड मैच अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे सीएस के टीम साठ रन का टारगेट दिया था, इस रन को भी चेस कर लिया। लेकिन एसओएच का अगर आप रिकॉर्ड देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे SOH का जो मैच हुआ है एनएस के खिलाफ, जो कि अभी तक देख सकते हो दोस्तों पहला जो मुकाबला खेला गया था एनएस के खिलाफ, जो कि देख सकते हैं जो मैंने आपको रिकॉर्ड बताया है एक सौ पच्चीस का टारगेट SOH की टीम ने दिया था, लेकिन एनएस की टीम इस रन को चेस करने में कामयाब रहा था। लेकिन थर्ड मैच जो हुआ था सीएस की टीम अठहत्तर का टारगेट दिया था, जो कि SOH की जो टीम है इस रन को इस रन को भी चेस कर लिया था, आप देख सकते हैं। देखो SOH की टीम मजबूत टीम है, एनएस की टीम भी अच्छा खेल सकता है, ध्यान रखना दोस्तों। दोनों ही टीम का भी बढ़िया एक मैच हालांकि हेड टू हेड हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हैं पहला मैच यहाँ पे एनएस की टीम को जीत मिला था। चलिए बैटिंग ऑर्डर पे फोकस करते हैं।
वीरनदीप सिंह आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर 44 रन स्कोर कराया और दूसरे मैच के अंदर 6 रन बनाया हुआ है। और इनके साथ दोस्तों अगर आप देखेंगे यहाँ पे जुबैदी जो कि टीम के ओपन करेंगे, पहले मैच के अंदर 7 रन, दूसरे मैच के अंदर 3 रन स्कोर करा है। ये दोनों के दोनों ही ओपनर बैट्समैन है। अहमद फयाज फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, 27 रन उन्होंने स्कोर कराया दोस्तों। बाकी सैयद अजीज की बात करेंगे, सेकंड राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर 28 रन, दूसरे मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए 8 रन बनाया हुआ है। दोस्तों स्टार्टिंग के ये चार प्लेयर जो है ना आपके टीम के अंदर होना जरूरी है। अगर आप चाहें तो मोहम्मद रमील को ट्राई कर सकते हैं, लेकिन इनका रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं। थर्ड डाउन पे खेलते हुए बारह रन स्कोर करा है, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। सरवीन चार नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर छह रन बनाया है, फिर यहाँ पे चार ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट निकाले हैं, फिर सेकंड डाउन पे खेलते हुए इकतीस रन स्कोर कराया दोस्तों। ये जो प्लेयर है काफी बेस्ट है, बॉलिंग भी दोस्तों पहले मैच के अंदर दो विकेट इनको मिला था, इनको ट्राई कर सकते हैं अपने टीम के अंदर। वही अगर बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे फिरती शाम के बारे में, पहले मैच के अंदर एक रन बनाए थे, चार ओवर का बॉलिंग में कोई विकेट इनको नहीं मिला, फिर दो ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट निकाला हुआ है दोस्तों। बाकी यहाँ पे बात करेंगे मोहम्मद वाई के बारे में दोस्तों, इनका रिकॉर्ड आप देख सकते हैं दोस्तों, इनका रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर देखोगे चार विकेट निकाला है, दूसरे मैच के अंदर ये फ्लॉप रहते, लेकिन गेंदबाजी ये भी दोस्तों आपको बॉलिंग मतलब कंप्लीट ओवर करते हुए दिख जाएंगे। पवनदीप सिंह की बात करते हैं दोस्तों, चार ओवर का बॉलिंग में पहले मैच के अंदर ये फ्लॉप रहा है। अनवर रहमान चार ओवर का गेंदबाजी में तीन विकेट निकाले हैं, दूसरे मैच के अंदर दो ओवर की गेंदबाजी में एक विकेट मिला है। इनका भी बॉलिंग फिक्स रहता है, एनएस की टीम की तरफ से कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी सिद्धार्थ को ड्रॉप करना, इनका रिकॉर्ड उतना बढ़िया है नहीं। तो दोस्तों ये एनएस का बैटिंग ऑर्डर है और आपको ध्यान रखना है कि सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएंगे। लेकिन वही अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग ओवर पे जो बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे मोहम्मद, और वही शाम का रिकॉर्ड देखेंगे तो ये इनको मैंने आपको बताया है, ये आपको स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, जिसमें से ये आपको यहाँ अपना दो ओवर तक डेथ ओवर गेंदबाजी के लिए भी आते हैं दोस्तों। स्टार्टिंग के पावर प्ले में दो ओवर बॉलिंग करेंगे, बाकी के दो ओवर डेथ ओवर पर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। अनवर रहमान ये भी डेथ ओवर गेंदबाजी करते हैं। बेंचेस में अगर आप देखेंगे अहमद अकमल, मोहम्मद आमिर अजीज, सैफुल्ला मलिक, मोहम्मद अकरम मलिक और लास्ट जो प्लेयर रहने वाला है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अमर जहीदी, ये आपको बेंचेस प्लेयर में नजर आएंगे। तो ये एनएस का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है दोस्तों। लेकिन एसओएच का अगर आप रिकॉर्ड देखते हैं तो यहाँ पे एमुल जो टीम के ओपन करा है, एक ही मैचेस खेला है, नौ रन बनाए थे। आसिफ खान ये कैप्टनसी के लिए सबसे सबसे ज़्यादा सिलेक्शन है इनका कैप्टनसी के लिए। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए इक्कीस रन स्कोर कराए, चार ओवर का बॉलिंग किया था लेकिन विकेट नहीं निकाल पाए थे, फिर तीन रन बनाए थे और तीन विकेट निकाला हुआ है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है। मोहम्मद अजीक अहमान जो कि ओपन करते हुए जीरो रन स्कोर करा है। वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे शर्विन सुरेंद्रन के बारे में, फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए बत्तीस रन स्कोर करा है, इनका भी रिकॉर्ड काफी बढ़िया है बैटिंग के मामले में, इनको भी ट्राई कर सकते हैं आप। असलम खान मलिक जो कि फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए बारह रन स्कोर कराया दोस्तों। बाकी एमोल हफीज यहाँ पे सेकंड राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर सोलह रन, दूसरे मैच के अंदर तेईस रन स्कोर करा है। टीम के सेकंड राउंड का बैट्समैन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, इनको अपने टीम के अंदर जरूर से ज़रूर ट्राई करना है आपको, बढ़िया ऑप्शन रहेगा आपके लिए। बाकी अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे नाजरुल रहमान के बारे में, थर्ड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर अट्ठारह रन, दूसरे मैच के अंदर पच्चीस रन स्कोर कराया। टीम के तीन नंबर पे बैटिंग करते आपको दिखेंगे। आमिर खान चार नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, तीन ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाला है।
फिर दो ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकालें दोस्तों। इनका भी बॉलिंग फिक्स रहता है, ये भी आपको कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, आप इनको ट्राई कर सकते हैं अपनी टीम के अंदर। बाकी विजय यूनी की बात करेंगे दोस्तों, पाँच नंबर पे खेलते हुए यहाँ पे पाँच रन बनाए पहले मैच के अंदर, चार ओवर का बॉलिंग में एक विकेट निकाले भी हैं। फिर यहाँ पे तीन ओवर का बॉलिंग में ये फ्लॉप रहा था। बाकी आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे लुकमान नूर हकीम के बारे में छह नंबर पे खेलते हुए जीरो रन बॉलिंग से भी फ्लॉप रहा है। अब्दुल रशीद ये बैटिंग से फ्लॉप था, बॉलिंग से एक विकेट निकाला हुआ है दोस्तों एक, एक ओवर के गेंदबाजी में। आरिफ यूसुफ ये दोस्तों एक विकेट इनको भी मिला है, देख सकते हैं दोस्तों। और लास्ट के दो, दो प्लेयर है, जैसे कि ये यहाँ पे फ्लॉप रहा था, मोहम्मद अतीफ अतीक को यहाँ पे तीन ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट मिला था। ये स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे दोस्तों यहाँ पे हजीक और विजय यूनी, ये दोनों के दोनों गेंदबाज आपको दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, जिसमें से विजय यूनी डेथ ओवर पे भी गेंदबाजी करने के लिए आते हैं, अपना दो ओवर डेथ ओवर के लिए भी बचा के रखते हैं। बाकी अमीर आमिर ये भी आपको डेथ ओवर पे गेंदबाजी करते हुए आपको दिख जाएंगे। अब बेंचेस का रिकॉर्ड देखें तो असलम खान मलिक ये आपको बेंचेस में नजर आएंगे, मोहम्मद हजीक अमान यहाँ पे दोस्तों देवेंद्रन मोगन, यहाँ पे डेविन डेविन सर जो कि एमडी सुलेमान अली और यहाँ पे दोस्तों मोहम्मद अफीक और इनका लास्ट जो प्लेयर रहने वाले हैं रहीम खान मलिक, ये आपको बेंचेस में नजर आने वाले हैं एसओएच की टीम की तरफ से। दोस्तों सारे रिकॉर्ड्स आप देख सकते हैं एनएस और एसओएच का, और ध्यान रखना है कि आपको सेम बैटिंग ऑर्डर दोनों की टीम की तरफ से आज इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएंगे। तो इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है दोस्तों प्लेयर्स का अकॉर्डिंग, यहाँ पे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर को देखते हुए प्लेयर्स को अपने टीम के अंदर आप आसानी से ले सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है, एक बार टीम आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। दोस्तों विकेट कीपर में देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आयनल को ट्राई किया हुआ है, टीम के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, ओपन करते हुए नौ रन स्कोर कराए, देख सकते हैं ओपनर बैट्समैन है। यहाँ पे एसओएच की टीम की तरफ से ये इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहेंगे। एस कार्तिक का रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं, एस कार्तिक के बारे में मैंने आपको बताया है, अगर आपने वीडियो को शुरू से वॉच करा होगा तो आपको पता है दोस्तों मुझे उतना अच्छा लगा नहीं है, इस वजह से मैं इनको अपने टीम के अंदर फिलहाल ड्रॉप कर रहा हूँ। मतलब विकेट कीपरिंग किया है लास्ट मैच के अंदर, बैटिंग बॉलिंग नहीं करा है। बैटिंग में चार बैट्समैन को मैंने लिया हुआ है। एनएस के टीम की तरफ से दोनों खिलाड़ी का रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है दोस्तों, इन दोनों को ट्राई करना है अपने टीम के अंदर, टीम के टॉप ऑर्डर पे खेल रहे हैं। बाकी ए हफीज़ और यहाँ पे दोस्तों एस सुरेंद्रन का यहाँ पे सिलेक्शन कम है, लेकिन एसओएच की टीम की तरफ से इनका रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है दोस्तों। फर्स्ट राउंड पे खेलने के लिए आते हैं, थर्टी टू रन स्कोर करा है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, इनको मैंने ट्राई किया हुआ है अपने टीम के अंदर। देखो एन रहमान, यहाँ पे नजरुल रहमान जो कि थर्ड डाउन पे खेलेंगे, अट्ठारह रन स्कोर कराए, तीन नंबर पर बैटिंग करने के लिए आए थे दोस्तों। दूसरे मैच के अंदर पच्चीस रन स्कोर कराए थे, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे ही। बाकी का रिकॉर्ड उतना बढ़िया है नहीं। ऑलराउंडर में देखेंगे तो तीन ऑलराउंडर को मैंने लिया हुआ है, भी सिंह, यहाँ पे दोनों के दोनों खिलाड़ी बहुत बेस्ट है एनएस की टीम की तरफ से अगर आप देखेंगे तो दोस्तों भी सिंह को अपने टीम के अंदर मैंने लिया हुआ है, अच्छा प्लेयर है वीरेंद्र सिंह जो कि टीम के ओपन करते हैं, तो इनको ट्राई करना है अपने टीम के अंदर, बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है दोस्तों, तो इनको ड्रॉप नहीं करना है आपको। बाकी श्रवण का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों ये भी आपको बॉलिंग और बैटिंग दोनों करते हुए दिख जाएंगे। एक खान को मैंने ट्राई किया, तीन ऑलराउंडर प्लेयर ना आपकी टीम के अंदर होना जरूरी है।
बाकी दोस्तों बॉलिंग में देखोगे तीन बॉलर को मैंने लिया हुआ है एनएस की टीम की तरफ से, ये दोनों गेंदबाज आपको कंफर्म चार चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। बाकी आपको पता है विजन डेथ ओवर पर गेंदबाजी करते हैं तो इनको तो लेने ही है। टीम प्रीव्यू मेरा कुछ इस प्रकार का है दोस्तों। कैप्टनसी के लिए खान और वाइस कैप्टनसी के लिए भी सिंह को मैं ट्राई कर रहा हूँ, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करने के लिए आते हैं। तो देखो ये मेरे साइड से टीम है, ठीक है। अभी इन्फॉर्मेशन को मैंने देखते हुए बनाया है, बाकी आफ्टर टॉस अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है तो फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, तो एक बार ज्वाइन आपको कर लेना है दोस्तों। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पर लिंक आपको पिन कर दिया, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching, जय हिंद।